नमस्कार, द संजय शो में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं संजय शर्मा और आज मैं आपको डराने नहीं बल्कि ये बताने आया हूं कि चीन Pakistan से भारत के युद्ध के पूरे आसार बन चुके हैं और कभी भी ये लड़ाई छिड़ सकती है। चीन की कोशिश होगी कि लड़ाई दिसंबर तक शुरू होकर जनवरी से पहले ख़त्म हो जाए और लड़ने की मजबूरी ही हो तो भारत चाहेगा कि ये लड़ाई जनवरी या उसके बाद ही शुरू हो। दोनों तरफ की तैयारियों को देखकर लगता है कि अब बस तारीख तय होना ही बाकी रह गया है। क्या CHINA और Pakistan मिलकर भारत पर हमला करने वाले हैं? और यदि हमला होना है तो कब तक? परिस्थितियों को देखकर लगता है कि जल्दी ही ऐसा होने जा रहा है। अब उसका समय आ गया है। पिछले एक साल से CHINA और Pakistan ने भारत को घेरने के लिए सभी रणनीतिक मोर्चों पर तैयारियां शुरू कर रखी हैं और जो अब पूरी होती नजर आ रही हैं। युद्ध में चीन और Pakistan को सबसे बड़ा झटका अगर कोई दे सकता है तो वो इंडियन नेवी ही है। और जानकार बताते हैं कि जब भी युद्ध होगा तो खासकर Pakistan को भारी नुकसान इंडियन नेवी ही पहुंचाएगी। और इससे बचने के लिए Pakistan ने अपने आका चीन से गुहार लगाई थी। और ताज़ा खबर यह है कि चीन ने पाकिस्तानियों को अपना सबसे आधुनिक युद्धपोत warship दे दिया है। बताया गया है कि ये अत्याधुनिक युद्धपोत युद्ध प्रबंधन और इलेक्ट्रॉनिक युद्ध प्रणाली से लैस है। इसके कारण ये मुश्किल हालात में कई नौसैनिक युद्ध और अभियानों को अंजाम दे सकता है। ये चीन का सबसे उन्नत फ्रिगेट यानी लड़ाकू पोत है। और इसके अलावा चीन कई अन्य हथियार पाकिस्तानी नौसेना को दे रहा है। बताया गया है कि इसके लिए Pakistan ने चीन के साथ कोई सात अरब की सात अरब डॉलर की डील की थी। खैर, ये डील थी या युद्ध की तैयारी के तहत CHINA अपने हथियार Pakistan में डंप कर रहा है, ये समझा जा सकता है। कहने के तो ये Pakistan के साथ सौदा है, पर ऐसा लगता नहीं है। जिस देश में खाने को लाले हैं वह भला चीन को पैसे कैसे देगा? मामला साफ है, चीन ने अपना पोत तैनात किया है और इसे सौदा बता दिया है। इस बहाने CHINA भारत को घेरने के लिए अपने बेड़े भेज रहा है ताकि युद्ध हो तो मदद मिल सके।
कहते हैं कि यही आखिरी तैयारी थी जिसे पाकिस्तानी सीमा पर समुद्र में करना बाकी था। अब ये पोत तैनात हो जाने के बाद लड़ाई कभी भी छेड़ी जा सकती है। युद्ध के विशेषज्ञ मानते हैं कि Pakistan की हैसियत ऐसी नहीं है कि वो भारत के सामने सात दिन भी लड़ाई कर सके। अब इतनी सी बात तो Pakistan के भी एक्सपर्ट जानते हैं, तो फिर क्या कारण है Pakistan ऐसी गलती करने को क्यों उतावला है? दरअसल ये लड़ाई वो CHINA के साथ मिलकर ही लड़ सकता है और इस समय Pakistan को लड़ाई की तुरंत ज़रूरत है, क्योंकि कहा जाता है वहाँ गृह युद्ध के हालात बन रहे हैं। वहीं CHINA को भी ये लड़ाई के लिए एकदम ठीक समय लग रहा है, क्योंकि इस समय मुसीबतों में घिरा Pakistan उसकी हर बात मानने को तैयार होगा। वैसे भी CHINA ने Pakistan के ज़्यादातर राजनेताओं को खरीद लिया है। ये सारे नेता मिलकर CHINA के ही पेड एम्प्लॉय की तरह काम करते हैं। ये पाकिस्तानी नेता नियम बनाने से लेकर व्यापार सौदे और अपने देश की ज़मीन गिरवी रखने जैसे तमाम फैसले CHINA के ही हिसाब से करते हैं। हद तो ये है कि Pakistan ने अपने कब्जे वाले भारत के हिस्से की ज़मीन भी अपने आका CHINA को दे रखी है। युद्ध के लिहाज से अभी का समय चाइनीज राष्ट्रपति के लिए भी एकदम ठीक है। राष्ट्रपति शी जिनपिंग का कार्यकाल 2023 में पूरा होने वाला है। वो तीसरी बार राष्ट्रपति बनना चाहते हैं, पर इसके लिए पहले नियम बदलना होगा। एक दिन पहले ही चीन की कम्युनिस्ट पार्टी ने संविधान से उस धारा को हटाने का प्रस्ताव दिया है जो किसी भी व्यक्ति को दो बार ही राष्ट्रपति रहने की अनुमति देती है। अगर ये प्रस्ताव स्वीकृत हो जाता है तो शी जिनपिंग अपने दो कार्यकाल के बाद भी इस पद पर बने रह सकेंगे। जाहिर है, यदि किसी को तीसरा टर्म भी चाहिए तो उसके लिए बहुत बड़ा कारण गिनाना होगा। किसी राष्ट्रपति को पद पर बनाए रखने के लिए युद्ध से बड़ा कारण भला और क्या होगा। तो अब आप समझ ही गए हैं कि चीन और Pakistan के लिए इस समय युद्ध क्यों जरूरी हो गया है। आपको बता दें कि जिनपिंग ने बिना लड़े ही अपनी जड़ें मजबूत बनाने की रणनीति बनाई थी। इसके लिए वो भारत की जमीन पर कब्जा करने चले थे। यदि भारतीय जमीन के बड़े हिस्से पर चीन कब्जा जमा लेता है तो जिनपिंग इसे अपनी उपलब्धि बताकर CHINA में खुद को और मजबूत कर लेंगे। यही हरकतें वो बाकी पड़ोसियों के साथ भी कर रहे थे। यही कारण है कि CHINA ने अपने कब्जे के बारे में अपने भारतीय एजेंटों के जरिए प्रचार भी खूब करवाया था और भारत में होने वाले शोरगुल, बयानबाजी को चाइनीज पार्टी का मुखपत्र ग्लोबल टाइम्स जोर शोर से छापता था। वो बताता था कि देखो चीन ने कैसे भारत के भीतर घुसकर बढ़त बना ली है। CHINA को लगता था कि भारत हमेशा की तरह बयानबाजी और बातचीत के अलावा कुछ नहीं कर पाएगा और लंबी चौड़ी जमीन हथिया लेगा वो। पर इस बार दांव उल्टा पड़ गया है।
पहले चाइनीज अपनी सीमा को जब चाहे बदल लेते थे, लेकिन इस बार CHINA के पास युद्ध के अलावा कोई विकल्प भारत ने नहीं छोड़ा है। भारत उनको वापस खदेड़ने के लिए अड़ा हुआ है। अब यदि चीन अपना कब्जा छोड़कर वापस लौटता है तो शी जिनपिंग की हैसियत कमजोर हो जाएगी। ऐसे में उसे ताकतवर बने रहने के लिए युद्ध तो लड़ना ही होगा और अकेले लड़ना उसके लिए मुश्किल होगा। CHINA को अभी युद्ध लड़ने पर Pakistan का भी सहयोग मिल जाएगा, भरपूर सहयोग मिलेगा और वो दोनों तरफ से भारत को घेर भी सकेगा। टू फ्रंट वार में भारत थोड़ा कमज़ोर हो जाएगा, ऐसा CHINA को लगता है और इसका फ़ायदा चाइनीज उठा सकेंगे, ऐसा उनको लगता है। अक्साई चीन हो या फिर Pakistan के कब्जे वाले गिलगित बाल्टिस्तान का इलाका, खबरें आ रही हैं कि CHINA यहाँ अपने बॉम्बर्स और दूसरे एयरक्राफ्ट क्राफ्ट्स उतार रहा है और युद्ध में काम आने लायक कई रनवे भी बनाए जा चुके हैं। खैर, ये तो हुई CHINA Pakistan की बात। अब ये सोचना चाहिए कि भारत के पास क्या युद्ध से बचने का कोई रास्ता है? तो इसका जवाब साफ है, उसे दो मोर्चे पर हर हाल में लड़ना होगा, नतीजा चाहे कुछ भी हो। चीन को लगता है कि ये लड़ाई पंद्रह दिनों में वो ख़त्म कर देगा और जिनपिंग हीरो बन जाएंगे। पाकिस्तानी नेता अपनी जनता को बेवकूफ़ बना रहे हैं कि युद्ध के बाद उनका माई बाप CHINA उनको कश्मीर या कोई और ज़मीन के टुकड़े वगैरह भारत से दिलवा देगा, लूट का माल भी मिलेगा। पर इसमें एक पेंच है। पेंच ये है कि इस लड़ाई को शुरू तो चीन और पाक करेंगे, पर ख़त्म भारत करेगा। तमाम युद्ध विशेषज्ञ भी कह रहे हैं कि इस युद्ध में भारत को जाना ही चाहिए। इससे कभी भी कोई बड़ा युद्ध नहीं करने वाले चीन को उसकी औकात पता चल जाएगी और Pakistan से अलग होने को बेकरार पाकिस्तानी सिंधियों को और बलोचों को अपना देश बनाने का मौका मिल जाएगा। तिब्बती भी सालों से बदले की आग में जल रहे हैं, उनको CHINA से बदला लेने और स्वतंत्र होने का मौका मिल जाएगा। युद्ध के जानकार जो कह रहे हैं उसके मुताबिक सब ठीक रहा तो भारत अक्साई चीन और पीओके फिर से हासिल करने का सौभाग्य हासिल कर लेगा। पीओके हाथ आ गया तो अफगानिस्तान पर भी नज़र रखने में सहूलियत होगी, तालिबान पर कुछ कंट्रोल मिल जाएगा। लेकिन भारत हार गया तो तब क्या होगा? इसका जवाब है तब विश्व युद्ध होगा और CHINA के सहयोगी मारे जाएंगे। भारत यदि CHINA को नहीं रोक पाएगा तो अमेरिका और उसके सहयोगी इस झगड़े में कूदेंगे और एक्सपर्ट्स कहते हैं कि फिर जो होगा वो CHINA के कई टुकड़े कर देगा। जिनपिंग इतना बड़ा पंगा लेने से बचने के लिए Pakistan की बलि भी चढ़ा सकते हैं और भारत को वो बलि स्वीकार करने में कोई हिचक नहीं होगी।
तैयार रहें, CHINA और Pakistan ने तो तैयारी पूरी कर ली है और वे जनवरी से पहले ये झगड़ा खत्म करना चाहेंगे। जनवरी के बाद बर्फीली चोटियों पर भारत से बड़ा पहलवान कोई नहीं होगा, तब CHINA को भारी नुकसान हो जाएगा। भारत यही देरी करने की रणनीति पर चल रहा है। बहरहाल ये वर्ल्ड पॉलिटिक्स है और देखते रहें आगे क्या क्या होता है। तो इस चर्चा में आज इतना ही, आगे फिर किसी मुद्दे पर बात करेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।